और मनिश वैश्णों आप आएं वंदनीय संत समाज सभी साधा के हम साधी काएं आप सभी को मेरी साहेब बंदगी यहाँ मैं एक बात की उठ्सुक्ता के कारान आया वह बात यह थी कि मेरे नाना ने मुझसे कहा कि अरे चलो वहाँ का जीवन जी के देखो कैसा होता है वहाँ का जीवन मैंने सोचा इत्ते साल से एक जिन्दगी तो जी रहे हैं चलो नई जिन्दगी जी के देखते यहां आते ही जैसे ही मैंने आस्रम में कदम रखा यहां की हवा यहां का वातावरन इतना सुद्ध और पवित्र है अपने भासा में कहूं तो यहां की वाइप काफी अच्छी है मैं उनका भार व्यक्त करना चाहूंगा कि मेरे नाना जी ने अपने सानिध्य में मुझे यहां लाया उनका मैं बहुत बहुत आभारी हूँ इंसान उन चीजों से ज़्यादा प्रभावित होता है कि सामने वाले से आपको इंफॉर्मेशन मिले और वो चीज आपके लाइफ में घटी थो इंग्जांपल के लिए जब मैं साधना में बैठा था मेरे मन में कई प्रकार की विचार उठ रहे थे मुझे समझ नहीं आ रहा था वो विचार क्यों उठ रहे कई विचार तो विचलित करने वाले थे मैं सोच रहूं मैं ये सब क्या सोच रहूं लेकिन हमारे पूज्य श्री जब विवेक साहिब जी ने इस बात की व्याख्या की कि भाई दिन भर में या पूरे दिन में हमारे अंदर जो हम देखे सुने अपने इंद्रियों से ग्रहण की रहते हैं वही चीज हमारे अंतर मन में संसकार के रूप में संग्रहित हो जाती और वही विचार उड़ते हैं जब तक कि आपको ये पता ना हो कि इसका आधार क्या है ये चीज कहां से उत्पन न हो रही है तो आप उसे रोक नहीं सकते लेकिन अगर आपको आधार पता चल जाए तो आप रोकने के लिए कुछ कर सकते विवेक साहब जी ने जब व्याख्या की तब ज़्यादा तो नहीं कहूंगा मैं लेकिन पहले से जो विचार अब मेरे मन में उड़ते हैं उन्हें मैं कंट्रोल कर सकता हूं कि आ रहे हैं तो नहीं इग्नोर और हमारे पूज्य साहब स्री धर्मेन साहब जी की एक बात बहुत ही मेरे जीवन में बदलाव लाई मैं अपना नुभव बता रहा हूं साहब जी ने कहा यहां कि आप और कुछ सीखो चाहे मत सीखो संतोस करना सीखो संतोस करने से एक खुसी मैं अपना बता रहा हूं कि एक खुसी और एक जो बड़पन महसूस होता है यह सुख मैंने बाहर कभी नहीं लिया संतोस करने का मेरी छोटी बहन है मैंने कभी संतोस नहीं किया कि हाँ कुछ चीज है मेरे को ज़्यादा चाहिए तो चाहिए मैं बड़ा हूँ मेरे को ज़्यादा चाहिए अब मुझे में संतोस है कि हाँ संतोस करने से भी खुसी मिलती है अगर कोई विरक्ती में नहीं भी जाना चाहते हैं अपना दैनिक जीवन ही जीना चाहते है तो भी अब सद्गुरु यहां के जो सद्गुरु है उनका सानिद्ध कीजे क्योंकि सद्गुरु जी से जिनका संबंद है सद्गुरु जी से जिनका संबंद है उने हर घड़ी आनंद ही आनंद है उन्हें हर घड़ी आनंद ही आनंद है अपने जीवन में कुछ पाना चाहते हैं तो सिविर में आईए और यहां के सद्गुरुवों का सानित कीजे धन्यवाद साहे बंदी बहुत बहुत सुंदर उन्होंने जो अनभव किया जो उनकी मना इस्तिती थी अब उसके बाद में यहां से विचार सुन करके वो अपने मन में अपने विचारों में तबदिली लाने की चेस्टा की ध्यान साधना जो बन सका किये और यहां से प्रणा ले रहे हैं अच्छी बात है मैं युवा साथियों से पुना निवेदन करता हूँ कि आप लोग जो यहां सिखे समझे जो निर्देश मिला उस पर आप जीने का प्रयास करेंगे यह सत्र अभी हम लोग भजन स्रमन कर रहे थे और एक साधक जो गुजरास से आये हैं चमन जी उनके अनभव भी अब हम जो यहां साधना में आए और खास करकी युवा साथि एक तो युवाओं को समय नहीं रहता दुसरी बात है मन भी नहीं लगता लेकिन फिर भी समय निकाल करके यहां आए साधना में बैठे साथ दिन तक के यहां के नियम का पालन किये उन्होंने जीवन में क्या अनभव किया क्या उनको परिसानी आई क्या वो महसूस किये क्या उनको अच्छा लगा इस पर हम उनके विचार उनके राय जानना चाहेंगे आएं पहले भूमी का सा हो हाँ आपके क्या नहीं हाँ जो मोनीका नोमीका अच्छा अच्छा हाँ ठीक बोलो बोली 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 किवाद अपने जो अनभव है जो कुछ आपने महसूस किया उसको सेर करें शाहे बंदगी शाहे सद्गुरू कबीर शाहे विकीज मेरे ये ध्यान शिवीर का दूशरा शाल है मैं सबसे पहले 2021 में आई थी उस ताइम मेरे को ध्यान के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं पता था पर यहां आखे बहुँ शारा अनुभव प्राप्त हुआ मेरे पापा कहते थे ध्यान शिवीर में जाया करो जाना चाहिए तो उस ताइम मैं चलो चली जाती हूं करके आई थी ताकि यहां से कुछ नया नया शीखने को मिले मुझे और साधू शंतो की शंगत में कुछ नया शीखने को मिले तो उस ताइम ध्यान के बारे में तो पता नहीं था मेरा मन भी नहीं लगता था धीरे धीरे मेरा मन लगना शुरू हुआ ध्यान भी अच्छे से लगना शुरू हुआ फिर दुसरे शाल भी मेरा मन किया कि यहां आओ तो फिर यहां का महौल बहुत अच्छा रहता था बहुत शांत में महौल था ऐसा महौल नहीं मिलता था कहीं तो यह शांत महौल में ध्यान भी अच्छे से लगता था मैं घर में भी जाके प्रैक्टिस करती थी, ध्यान लगाती थी, तो अच्छे से लगता था, पर दीरे-दीरे में कम कर दी थी, ध्यान लगाना तो उतना कम कर दी थी, तो फिर उतना ध्यान नहीं लग पाता था, तो फिर इस साल यहां आके और मेरा ध्यान अच्छे से लगने थोड़ा चोटा सालन जो बच्चे समय ले करके आते हैं एक तो पढ़ा लिख रहे हैं बीजी समय रहता है उनका उसमें से टाइम ले करके आते हैं और साथ दिन तक के बैठे ध्यान की बहुत बड़ी बात है मोनिका भोरिंग से हैं आप भी आएं सब लोग अपने विचार ही देना है भजन तो बहुत हो चुका है बोलिए सद्गुरु देव की जय कबीर साहेब की जय इस बार ध्यान सबी में पहली बार आई हूँ मैं मुझे बहुत अच्छा लगा लता साहिब ने बताए कि एक बार चल के देखिए क्या महसूस होता है क्या सिख मिलती है क्या गुन मिलती है इसे क्या सिख होती है मुझे बहुत अच्छा लगा लेकिन मैं पहले बार आई हूँ तो और बहुत संद भगतो साधवियें सबसे पहचान हुई ग्यान हुई सब लोग कुछ कुछ ग्यान के बाते बताए और सब लोग अच्छे से प्रेणा दी साध बंदगी साध लखी नहीं रहते हैं लखीन इतना साहस करके कुछ कर रहे हैं धन्यवाद है आगे मेनित साहु बक्तरा बक्तरा से है अच्छा बोलिए सद्गुरु देविकी मैं सब ताहिक धासीर में सबसे फ़र्ष्ट बारा है है मुझे बहुत ही अच्छा लगा इधान स्वीर में दो दिन तक तो मेरी बच्ची के याद है चोटे-चोटे बच्ची है करके फिर धीरे-धीर मैं अच्छे से बेठा फिर आस तो और एकदम अच्छे लग रहा है सहर बमिन देखो है मर कहां कहां खिषता है बच्चों को छोटे बच्चों को छोड़ करके आए हैं सुभाविक सी बात है लेकिन उसके बाद भी बढ़िहा से मतलब चार मेटिंग यहां वेवस्तित रुप से बैठती थी और उसके बाद में जब वहां सेवा का उशर होता था सेवम भी जाती थी धन्यवाद है कल्यानी गाता पार से कल्यानी है सेवा में अब मैं साथियों से رाज कुमार जी बिलारी योग साथियों से राज कुमार का भरत कुमार बोलिए स्द्गु कबीर साहिब की स्द्गु स्रियाविलाज साहिब जी की जाये पोजिया गुरुदेव वंदनी संसमाज और सम्मानी है मेरे साधकगड मैंने जो पढ़ाई है बजपन की उसे सरसोती सिसु मंदिर में किया है वहाँ एक सदाचार पार्थे पुस्तक होती थी उसमें उसमें गुरुकुल की जो बारे हैं उसे बारे में बताते थे कि गुरुकुल में जो बिद्यार्थी होते हैं वो किस प्रकार पढ़ाई करते हैं कैसे जीवन बियतित करते हैं जो गुरुकुल में बच्चे बिद्यार्थी होते हैं वे नित्य सुबा उड़ते हैं ब्रभ्ममूर्त में और अनुसासर में रहते हैं और जो भी काम है अपना खुद के स्वयम करते हैं मतलब वहां जो बच्चे रहते हैं वह बहुत ही स्वालंबी आत्म निर्भार और बहुत ही मेघावी होते हैं यह मैं जानता था लेकिन उसको कभी अनभौ नहीं किया था बस सुनने में पढ़ने में आया था लेकिन जब यह आया तो मुझे मुझे पता चला कि वाकी में जो हैं गुरुकुल में पढ़ होती है वह वास्तरी सच्छा है और मैं अनभौ किया यहां आया तो पहले मैं बहुत ही इतम कमजोड था क्योंकि सुबा बहुत लेर से उड़ता था और रात को बहुत देर से सोदा था लेकिन ज मेरा मोबाईल छुटी नहीं रहाता लग भग चार सालो गया मुझे मोबाईल चलाते मुझे वर एक दिन भी मोबाईल और 2 को जाटा से मन वोहाएं सांदे आया और वहाएं अच्छा लगा मोबाईल छुटी और तीसरी बात ऌर में बहुत ही बोलता था। जो यहां आकर बहुत ही कम हुआ और जो नहीं बोलने से कितने मन में सांती मिलती है वो आनन मैंने महसूद किया सचने सह बंदगी साह तालियों से स्वागत बहुत अच्छी बात सबका अन्भाव होगा मोबाईल की बिना जीना मुस्किल होता है लेकिन अगर कहीं ऐसे ही कहें कि आप दस दिन मोबाईल नहीं चुना है तो कितना आप सोचेंगे बड़ा कठीन लगेगा लेकिन कम से कम यहां छे दिन तक कि मोबाईल जमा करके रहे आप जीवन में एक संकल्प ले लीजिए कि रोज तो आपके पास में रहता है मोबाईल लेकिन कम से कम दस से बारा घंटा आप उसको अपने से अलग रखेंगे या स्वीच आप फ्राइट मोड में रखेंगे आप जितने भी आजकल नएने संसाधन आ रहे हैं नएने टेक्नलाजी का विकास हो रहा है इसमें सयम की आवशक्ता है कल भी हमने चर्चा की थी कि किस प्रकार मोबाईल का दुरुपयोग करके आज युआ वर्ग गलत दिसा में जा रहा है इस पर आप लोग चिंतन बनन करें और कम से कम मोबाईल को प्योग करें और जब जो भी उप्योग हो सद उप्योग हो इसका ख्याल राखेंगे पंकज साहु बक्तरा सब नए ने उम्र की बच्चे हैं और पहली बार यहां भाग लिए हैं इसलिए हम इन लों का ही अन्भाव जानना चाहेंगे बोलिये सत्यकबीर साहेब की जाहेब बंदगी साहेब मैं यहां पहली बार आया हूँ मुझे एक दो दिनों में ऐसा लगा कि मैं कहां फस गया उसके बाद लगा कि यहां साहेब जी अच्छे बता रहे हैं विचार आया तो लगा यहां अच्छा नुभाव लगा फिर लगा कि ऐसी जीवन अच्छी होती है साहेब जी बता रहे थे संध्या को मिलने बोले थे आये थे बोले सही संगती रखना सही लोगों के साथ रहना और मोबाइल में देख रहे हो तो भजन सत्संग सुनिये गलत राह पर मत चलना मुझे यहां ऐसन उभा हुआ कि मेरे पास सब्द नहीं है बताने के लिए साहिब बन लग साहिब बहुत बहुत भन्यवाद मैं देखा युवा साथियों को कुछ लोग मेरे से अलग से मिल रहे थे तो मैं कहा सब के सब युवा जो हैं भाई लोग हैं यहां मिले मिले तो अपनी अपनी बातें सेयर कर रहे थे और मैं कुछ कहने लगा, साहिब जी से भी चर्चा होने लगी तो उनको अच्छा लगा और जीवन को सही रास्ते पर लाने के लिए संद गुरुजन का सानिध सत साहित्य का अध्यन और समय समय से आत्म मंथन की आवश्यक्ता होती है और इसके लिए जरूरी है कि आप संदों के साथ में जुड़े रहे हाँ, एक बहन कलानी वो आ गई है उनका नाम लिया था, वो नहीं आ पाई थे आजाएं, अपने विज़ार रखें बोलिये सद्गुरु कभीर साहेब की मैं यहाँ मैं यहाँ दूसरी बार आया ध्यान स्वीर में पहला तो मैं जानता भी नहीं था कि ध्यान स्वीर क्या होता है फिर लता साब यहाँ मारे यहाँ गया तो बताया चलो बच्चो वहाँ ध्यान स्वीर में जाना संग सुनना ऐसे करके तो पिछले बार आया तो मैं ध्यान स्वीर करते समय यहां अनुभा हुआ कि यहां से चली जाओ ऐसे करके लेकिन दो तिन दिन यहां रुका तो मैं जाने का मन नहीं हुआ फिर ना इस साल अपने मर्जी से आया साहिब बंदगी बहुत अच्छा लगा लेकि यहां आने से अच्छे अच्छे विचार मिलते हैं और अच्छे अच्छे ग्यान भी मिलते हैं बच्चों को बहुत संस्कार भी मिलते हैं साहिब बंदगी साहिब बच्चे यहां पढ़ने वाले हैं लेकिन हिंदी में पढ़ते तो जरूर हैं लेकिन बोलने की भासा बोली चतिस गड़ी है तो चतिस गड़ी में अभ्यास है पीछे से साइब तो अभ्यास बोलने का चतिस गड़ी में हिंदी बोलना होता है तो कठीन हो जाता है लेकिन उनका भाव देखे ये धन्यवाद के योग्या है एक भूमिकाश भूमिकाश जी आई है भूमिकाश शाहो वो कहां है आप भी आएं अपना विचार रखें नहीं है पंकाश जी जी पंकाश शाहो बक्तराशे विपुल वो भी नहीं जब चिडियों ने खेत चुग लिया फिर पस्ताय क्या रोवत है उट जाग मुसा फिर बोर्वै नादान भुगत करनी अपनी ये पापी पाप में चैन कहां जब पाप की गठरी शिषदने फिर शिषपकड क्यों रोवत है उट जाग मुसा फिर बोर्वै अब रेन का जो सोवत है जो सोवत है सो खोवत है जो जागत है सो पावत है उट जाग मुसा फिर बोर्वै सत्त गुरुदेव की शाई बंगे साई उपर आजाएं इसी कड़ी में आदित वैश्णाओं कहा है भी? आप भी आजाएं और थोड़े में अपना विचार रखेंगे बोलिये सत्त गुरुदेव की यहाँ जितने भी बैठे संद समाज और भगत समाज को मेरी तरब से सहेब बंगी तो बात आती है जब मैं घर में था तो मेरे नाना जी मेरे को बोले की यहां राजिम में एक ध्यान सिविर लगा है तो ध्यान सिविर का नाम सुनते ही मन में यह आता है की यहां के लोग मतलब सादा जीवन कुछ मतलब नॉर्मल गाते खाते पीते पहनते मतलब रहन सहन एकदम समान नहे तो यह सुनके मन में ये आता है कि क्या जाओगे फाल तू ऐसा घर के ये अपनी भासम है फिर मैं सोचा कि लाइप में सब चीट राई करना चीए तो फिर जब मैं यहां आया तो आस्रम के बाहर जो गेट है उसके बाहर का माहूल और अंदर के माहूल में बहुत अंदर है जैसे ही यहां पाउं रखेंगे यहां की हवा यहां जो आसपास का माहूल है बहुत ही सांती देग है जो सभी जगा का नहीं पता लेकिन जो आस्रम के बगल में जो खेत है वहां पस जो सांती मिलती है खड़े होने से या बैठने से वो महुत ही आनन्द मही होता है तो यहां ने मैं मैं पांची यहां ने पर मैं कुछी चीज बस गिनाओंगा जो सीखा सरलता, सहजता, सभ्यता, संसकार और अनुशासन यह पांच चीज इस आसरम में बहुत भर कर है जैसे यहां रहने पर आसपास लोगों को देखने पर यह पता चलता है कि वो लोग कितने सब यह सिंपल है तो लगता है कि यह कैसे हो सकता है यह सब लेकिन जैसे जैसे यहां रहे, साथ दिन का सिवीर रहा जैसे जैसे एक एक दिन बीटता गया, उसमें पता चला कि वास्तव में इन सब चीजों में कुछ तो बात है तो अंत मैं यहीं कहना चाहूंगा कि किसी भी आदमी में दया छमा संतोस ये भावना होनी चाहिए इसी प्रात्ना के साथ मैं अपनी वाड़ी को भी राम देता हूं बोल्ये साहे बंदगी साहे बहुत संदर आएं और एक बच्ची भूमी का वह आई है उनका नाम लिख वाएदा है हाँ कोई बात नहीं अर्चना बहन जो कहां से है करेली से आप आएं अपने थोड़े में एक विचार दीजिए और एक छोटा सा भजन आप सबको मेरा सादर दनाम हो और सबसे पहले तो मैं ध्यान शिविन में पहली बार आई हूं और सबसे पहला दिन और दूसरा दिन बेठने में इतनी तकलीफ होती थी ऐसा लगता था कि पता नहीं यह पेर और कमर का क्या हाल होने वाला है सबको ही ऐसा महसूस होता था और हमारे रूम में जो हम लोग पांस थे हम लोग आपस में बात भी नहीं कर पाते थे यहां मौन रहने का तो बताया गया था तो हम लोग सब मौन रहते थे तो कल हम लोग सब लोग आपस में बात किये कौन कहां से आये हैं और कहां से हैं कितने दिन से जुड़े हुए हैं इस मिसन से ऐसे सब कल बात सीट करके फिर हम लोग गुरूप का फोटो लिये हैं, एक दूसरे से अपना विचार भी शेयर किये हैं, और जब तीसरा दिन हुआ ना यहां, तो तीसरे दिन में थोड़ा बहुत लगा कि हाँ बेटने का अभ्यास हो गया है, उसके बाद चौथा दिन, पांचवा दिन और छटवा द गंटे तक बिलकुल आँख बन करके जब बैठने के बाद, बोलते थे थे ना सांस का ध्यान करिये, सांस के माध्यम से ध्यान करो, और उसके बाद ऐसे विचार आते हैं, तो बिच बिच में आँख बन करते थे थे ना, तब बोलते थे कि ये सब जो आप सोच रहे हो, ये भी सोचने का वक्त नहीं है तो ऐसा लगता था सबको लगता था ऐसे कि हम जो सोच रहे हैं कैसे गुरु जी को पता चल जाता है ऐसे करके लगता था फिर आधा पॉन घंटे के लिए जैसे अपने शुन्य में चले जाओ तो आँख बंद करने के बाद ऐसा लगा कि पता नही कि मैं कहां हूं उसके बाद ना फिर आँख खोल के देखी आरे मैं तो ध्यान सीविर में हूं और उसके बाद लगा कि आज तो मेरा पेर भी दुखनी रहा है ना कमर भी दुखनी रहा है फिर धीरे से थड़ा हिलने डुनने लगी तब लगा कि हाँ ध्यान करने से हम सभी क ये एक अनुभब भी मिला है कि ध्यान से सब कुछ प्राप्ट किया जा सकता है और आई ये एक बहुत सुन्दर साइग गाना है सांस सांस में भरा खजाना अरे इसे पहचानो रे सदपयोग कर लाभ उठाओ सीख सनातन मानो रे सांस सांस में हमारा ये खजाना भरा हुआ है तो आई ये हम इस जीवन का सदपयोग कैसे करें इस भजन के माध्यम से हम सभी सुनें बड़े भाग से ये मनुजितन मिला था गवाते गवाते उमर पार कर दी खाने कमाने में आयू गवाई फाने कमाने में आयू गवाई युही जिन्दगी हमने बेकार कर दी बड़े भाग से ये मनुजितन मिला था अभी चेत जावक्त जो भी बचा है अरे काल मुख से न कोई बचा है जड़ा सोच ले जड़ा सोच ले साथ ले जाएंगे क्या युही जिन्दगी हमने है भार कर दी बड़े भाग से ये मनुजितन मिला था है संसार सागर्म जीवन के नईया है पतवार सतकर्म सद गुरू के वईया है संसार सागर्म जीवन के नईया है पतवार सतकर्म सद गुरू के वईया माया के चकर में हो माया के चकर में पस करके हमने जीवन के नईया है मजधार कर दी बड़े भाग से ये मनुजितन मिला था बड़े भाग से ये मनुजितन मिला था अगर चाहता अपना कल्यान प्रानी तो ले मान सचे सद गुरू की वानी अगर चाहता अपना कल्यान प्रानी तो ले मान सचे सद गुरू की वानी लगे अपना जीवन सत कर्म में अभी तक तो यहां उम्र बेकार कर दी बड़े भाग से ये मनुझतन मिला था गवाते गवाते उमर पार कर दी खाने कमाने में आयो गवाई खाने कमाने में आयो गवाई यो ही जिन्दगी हमने बेकार कर दी यो ही जिन्दगी हमने बेकार कर दी बड़े भाग से ये मनुझतन मिला था बोले परम्पजी गुरुदेव की जये बहुत सुंदर भजन आप गईका भी हैं और भजन गीत गाती हैं आएं अब राजिस्थान धोशा के पास से संताय हैं रामदाज जये आएं आएं आप भी पहली बार ध्यान सिर्वे भाग लिए हैं यहां तो आप अपने विचार से यार करें हमने सबके बेचे एक बार सभी गुर्देव का जयकारा लगाएंगे जोस्में और होस्न हो बार सबस्टन होस्न अपर एक हमने सबकारा करें होदे़ हैं बलिये सद्गुर्द देवे की जै, संत समाज की जै, वक्त समाज की जै बंदनिये गुरु परक को तु बारे बारे कर जोर, दयाकरन संशे हरन संत रूप प्रभु तोर, तु भंदो सन्मु की पारिकी, सीसी भेट धरु हात, वचने उचारु बंद गीत, सत प्रेम के साथ साइब तु पांची तत का पूतला, तु मानुस धरिया नाम, एक कला के बीच्डे तु विकल होत सब ठा, कि पांच तत का पूतला, मानुस धरिया नाम, एक कला के बीच्डे विकल होत सब ठा, ये पांच तत का पूतला है, शरीर है, मानुस नाम धरु, अगर एक कला ने हो, तो ये कोई काम का नहीं, एक कला वो है ज्ञान कला, चेतन कला, अगर मनुष के अंदर ज्ञान ने हो, चेतना ने हो, तो सब बेकार है, साइब जी का यादेश हुआ, मैं प्रभचन करता तो नहीं, वजन बांदेश से बोलता हूँ, बागी साइब जी, मैं वजन नहीं बोलूँगा, मैं ध्यान के बारे में बहुत को सुनता था कि भwy ध्यान करना चाहिए, मैंने गरीब साहिब का एक भजन में सुना, तू जेतन खुदा खुद आप है, धरता है किसका ध्याना, तो मतलब किसका ध्यान करना है, पर वांकि में मैं जब यहां आया तो मेरे को ध्यान का उन्व हुआ काफी बल मिला क्योंकि ध्यान ही अपने आप में रुकने का एक सादन है ध्यान के अलावा अपने आप में नहीं रुक सकता बस मैं इतना कऱके कितने लोगों में एक वहम है कि ध्यान मतब किसी देव का कोई इस्वर का किसी कलपना का हलो हलो तो किसी का ध्यान करना कई जगह पुछते हैं कि किसका ध्यान करना किसी का ध्यान नहीं करना होता है बारं बार कहा जाता था किसी का ध्यान न करना ही ध्यान कुछ न करना ही ध्यान वर्तमान में होना ध्यान अपने में होना ध्यान और एक सब्द में कहें तो ध्यान न करना ध्यान ध्यान न करना ध्यान है आप कभी जब भी बैठते हैं जो कुछ काम कर रहे हैं तब बात अलग है लेकिन जब इस्थिर होते हैं तो कुछ न कुछ करते हैं कुछ न कुछ ध्यान करते हैं कहीं किसी की याद आ रही है कहीं किसी की आद आ रही है घर की, खेत की, दुकान की, बाड़ी की, मित्र की, दोस्त की, दुस्मन की कहें कि ध्यान न करना ध्यान है किसी का ध्यान न करें बस अपने आप में ठहर जाए ये ध्यान का असली रूप है और इस पर बहुत चर्चा हुई जैसे साहिब जी ने कहा कि भाई उनके मन में भी थोड़ा था लेकिन यहां आकर के लगा कि भाई अपने में होना ध्यान है और यही वास्तिक ध्यान है जो सांख, योग और कबीर साहिब के सहस्माधी पर इस पर चर्चा हो चुकी है अब यस्वंत जी भी यहां से जुड़े हैं और मैं देखा कि एकदम कंट्यूनी रोज ध्यान करते रहें चारों मिटिंग बैठते रहें मैं आपसे भी नियदन करूँगा कि आप भी अपने विचार हम जब के भी सेयर करें कुछ मिंटों में परंपुज्य साहिब जी मंजपरासिन पुजनिय संत समाज यहां पर उपस्थित सुस्री चंद्रकला साहिब जी सुस्री संता साहिब सुस्री सुमंद साहिब और सभी साथवीगन सिवीर में भाग देने आये हुए हमारे सभी माता बहने और भाई और हमारे बच्चे यह जो ध्यान सिवीर यहां पर आयवजन हो रहा है यह बहुत लंबे समय से हो रहा है इसके भूमिका के बारे में कि यहाँ पर नया पारा में पहले संत गुर्देव जी ए विलाज साहिब जी के सानिद्य में यहाँ पर सिविर नदी के पास लगा करता था, यहाँ पर इस ध्यान की बात होती थी और ध्यान के लिए फिर ऐसे यह उजना बनी कुछ भक्तों का विचारा आया और आज हम भक्त में से स्री संकर गौटियाजी को याद करना चाहेंगे, कि उनके अथक प्रियाज और दान से जो यहाँ पर रासी मिली और यहाँ पर जमीन खरीदा गया और उसके होने वाली आये, से यह कारेकरम यहाँ आशरम में संचालित हो रहा है और उनका जो सहयोग है और उनकी जो भाव थी, कि लोग ध्यान का लाब लें और अपने जीवन में जो भी दुख तक्रीफ है उनका निवारान हो सके इस प्रकार से हम लोग भी यहां पर समय समय से ध्यान पे बैठते थे चुकि मैं भी यही रहता हूँ और अपने सास की सर्विस में था तो यहां आश्रम में तो मुझे 15-20 साल से आते हो गया है लेकिन बहुत सारे दायत तो यहां के रहते थे उनके निरुहन करने के कारण निम्मित रूप से साधना में बैठना संभव नहीं हो पाता था अपेक्षाएं भी संद गुरुजन की रहती थी कि आप लोकल हैं तो कुछ बाहर के काम भी करना होता था तो इस समय सयोग से सुरत आश्रम जाना हुआ और जैसे ही सुरत आश्रम हम लोग ध्यान सिबिर में अटेंड करने के लिए गए पहली बार मेरे जाना हुआ था वहां आश्रम को देख करके और आश्रम की जो लोकेशन है उसको देख करके मन अनंदित हुआ वहां पे हमारे संत गुर्भुशन साहिब जिन से बार बार यहां मिलना होता था गुर्भुशन साहिब वहां के प्रमुख है यहां पर जो मन्च का संचालन जो साहिब जी कर रहे हैं संस्री विवेक साहिब जी वो भी वहां रहते हैं और उसके लावा और भी संत रहते हैं वहां पे जैसे ही हम लोग पहुँचे गुरुबुसन साहिब जी ने जिस धंक से हम लोगों को वहां पे रिशीव किये मन गडगड़ भी हुआ और वहां से बहुत सारी चीजे शिखने को भी मिली कि हम लोग इस प्रकार से लोगों को रिसेफ नहीं कर पाते हैं यहां नया पराथ असरम में लोग आते हैं तो हम को जैसा रिसेफ करना चाहिए लोगों को जिस प्यार से और जिस महबत से और जिस आधर के साथ उनको रिशिव करना चाहिए वो रिशिव यह हम लोग नहीं कर पाते हैं तो सबसे पहली प्रेड़ना यहीं मिली कि साहब जी स्वेम महा का संचालक होने के बावजूद भी समाने से समान व्यक्तियों को भी किस धंग से ध्यान सिविर में भाग लेने के लिए मोटिवेट करते हैं इसका प्रत्रिक चुदारन यहीं है कि इस बार जो सिविर हुआ उसमें अभी जितने बच्चों ने अपने ध्यान अपने शेर किये उसमें सब ने कहा कि मेरे दादा जी ने मुझे प्रेड़ना दिया मेरे नाना जी ने प्रेड़ना दिया किसी नहीं नहीं कहा कि मेरे पापा ने प्रेड़ना दिया तो पापा का रूल वास्तिक में हम लोग सायद नहीं कर पा रहे हैं इसको विचारने की जरुरत है दादा तो उस उम्र में जा चुके रहते हैं उनका सारा अन्भा रहता है नाना जी का अन्भव रहता है, वो सुम्र में जा चुके रहते हैं, किये हो ना किये हो, जितना भी उनको अन्भव हुआ रहता है, उस अधार पे उस सोछते हैं, कि मैं अपने बेटे को तो नहीं बोल पाया, लेकिन अपने नाती को जरूर बोल सकता हूँ, और नाती और नादा और नाना हैं, कम से कम अपने पोते और नाती को जरूर प्रेणा दें, और मैं समझता हूँ, यह एक रास्ता इससे खुलेगा, यह मुझे अन्वा हुआ। अपनी बात कहते थे, गुर्देव जी का हम सब के उपर बड़ा उपकार है, कि इस प्रकार का आउजन यहां पर नया पारा में होते रहा है, मेरा स्वेम का अन्वाज की बात है, कि पिछले जो सिविर मैंने सुरत में अटेंड किया, जहां पे मुझे अन्य दायतों का ध्यान लगा और उसका अन्वह हुआ, तो मैंने पाया और वही अन्वह यहां पर भी भी हुआ, पूरा ध्यान लगता था, सिर्फ बैठने में थोड़ी तकलिफ थी, इस लिबार मैं कुरसी में बैठ करके ही ध्यान करता था, कुछ समय नीचे भी बैठ जाता था, तो मैंन अन्वह किया कि हमारे अपने जीवन में यदि बहुत सारी परिशानियां हैं, यदि हम बहुत सारे लफड़े पाल के बैठे हुए हैं, बहुत सारी विशंगतियां हमारे जीवन में हैं, तो ध्यान नहीं लग सकता है, तो पहले ध्यान की भूमिका सिखें और वैसा पालन क या पहला बेस बना लें फिर ध्यान करें वाइस वरसा आगेरकार जैसे जो कुछ भी हमने सिखा है और जो अन्भो किया है कि ये हमारे नीमित दिंचरिया में हमारा मन कहीं न कहीं उज़ा रहता है और यहां आ करके ध्यान करके हम उस सारी जो नकरात्मक बाते हैं उसको हम छोड़ने का प्रयास करते हैं और दुबारा वैसा न करने के लिए संकल्पित होते हैं तो बच्चे जो आज यहां पर किये हैं उनके मन में भी बात आई होगी कि क्यों बैठना चाहिए बैठना इसलिए चाहिए कि आपका मन एकागर होगा तो आपके सारे काम पढ़ाई से ले करके जो भी काम आप करना चाहते हैं वो उसमें आपका ध्यान लगेगा और वो काम अच्छे से होगा इसलिए साहब जी लोग बोलते हैं कि हर समय ध्यान करते रहो चलते फिरते काम करते बाथरूम में रहते नहते सब जगा ध्यान तब होगा जब आप ध्यान की प्रिक सरीर है ऐसा नहीं लगता सरीर ऐसा लगता है कि सरीर है ही नहीं है सिर्फ जो है मन पे ध्यान जाता है और मन पे एक आगरता की बात जो है वो हम सफलता पूरवक कर पाते हैं और इसके लिए मैं वहीं बोल रहा हूँ कि हमारा सारा वातावरन घर का वातावरन, स्वेम का वातावरन बढ़िया अच्छा से रहेगा तो यह सब चीज संभव हो पाएगा इसलिए जिन लोग ध्यान किये हैं वो लोग अपने घर में जा करके वैसा वातावरन बनाएं और जिन लोग यहाँ ध्यान स्वेर में भाग लेना चाहते हैं वैसा ही वातावरन में वो जीना सिखे तो ये जब तक हम जीना नहीं सिखेंगे ध्यान नहीं लगेगा इसलिए अपने जीवन को सुधारें निखारें और संकल्पलें कि ये ध्यान हम लगातार करते रहेंगे मैं भी संकल्पलेता हूँ कि वैसे तो करता ही हूँ लेकिन पुना है उसको अच्छे ढंग से करने का प्रयास करूँगा और जो कुछ भी उससे सरलता और सद्गुन हमारे अंदर आएगी वो निश्चित रुपसे साहब लोग की प्रयाना है मैं पुना आप सबका और संतों का बार-बार अभारी हूँ कि आप सबके उपस्थिती में ये ध्यान सिविर हो रहा है पुना आप सबका विवांदन करते हूँ है पनिवानी को विराम देता हूँ बोलिये इश्चत गरू कभीर साहब की जय जय बहुत सुन्दर आपने एक बात कही कि नाना और दादा की प्रयाना से तो बच्चे आ रहे हैं पिता की प्रयाना से किसी ने नहीं कहा कि हम पिता की प्रयाना से आए हैं तो ये संकेत समझ गए होंगे कि हर माता-पिता को अपने बच्चे को आज का जो माहूल है आज का जो वातावरण है जिस प्रकार भवतिक्ता की ओर जो अंधी दोण में लोग लग रहे हैं जिस प्रकार नसा वैसन और अनेक प्रकार की जो मतलब गलत चीजों में बच्चे पड़ रहे हैं उनसे यदि बचाना है तो आप अपने घर का माहूल अध्धात्मिक बनाईए और उनको बच्चों को चाहे लड़की हो लड़के हो उनको समय समय से ऐसी जगह में लाएं वो ध्यान करना सिखें अपने में होना सिखेंगे तो निश्चित ही इन बुराईयों से बच्चे रहेंगे अब ये आप समय सब ये करें और लोगों को प्रेणा दें क्योंकि जो बच्चे होंगे ना जैसे उनकी इस्तिती बनेगी वैसे ही आपका भी भविस्य होने वाला है मैं कई परवारों को जानता हूँ कि बच्चे बिगड़ गए माता पीता रोते हैं क्या करें इसलिए आप सब का दावित्व है बहुत सारे लोग है हमारे साध्य बहने भी एकदम वैवस्तित रूप से साध दिन तक के ध्यान की है लेकिन समय का तगाज़ा है इसलिए हम सब को समय नहीं दे पाएंगे एक साध्य बहनों की तरफ से एक भजन गाएंगी उसके बाद दो-तिन के हम वीचार सुनेंगे साध्य तारा अच्छा वो क्या नहीं हाँ बच्ची आज़ो सुनार देवरी से एक बच्ची आई है साध्य बहन आप आज़ाएं ममता हलो संत्रम्राट सत्गुरू कबिर साहब जी परंपुजय गुरुदेव जी उपस्थित संत्समाज साध्वी समाज एवं यहां उपस्थित माता बहनों भाई बहनों आप सभी के समक्च मुझे भी स्तिरी साहब जी द्वारा आग्या हुई है एक भजन प्रस्तूत करने की आग्या पलनार्थ एक भजन प्रस्तूत है किसी प्रकार की तुरूटी अगर होती है तो मैं छमाप्रार्थी हूँ बोलिए सद्गुरु देव की जै ध्यान मूलं गुरूर मुर्थी पूजा मूलं गुरू पदम मंत्र मूलं गुरूर वाक्यं मुख्यमू लम गुरू क्रिपा गुरूर देव कुरूर धर्मू गुरुहनी स्ठा परम तपा गुरू-पर्तरम्नास्तिनास्तितत्त्तम् गुरु परम बुले सद्गुरु देव की जय छूले ने दो इने चरनों को छूले ने दो इने चरनों को बने जाने दो सुना चरन कमल अब नहीं खोना चरन कमल अब नहीं खोना चूले ने दो इने चरनों को बने जाने दो सुना चरन कमल अब नहीं खोना तुम हो पार से मैं हूं लूहा चूले ने दो इने चरनों को चूले ने दो इने चरनों को बने जाने दो सुना चरन कमल अब नहीं खोना न खोना न खोना न खोना सत्य धर्म और सांति प्रेम का दीपक यहां पे जलता है इस पथ पर सत्य गुरु मेरा सत्य गुरु ही बस रहता है सत्य धर्म और सांति प्रेम का दीपक यहां पे जलता है इस पथ पर सत्य गुरु मेरा सत्य गुरु ही बस रहता है ग्यान के सागर प्रेम के सागर सागर में डुबोना चरन कमल अब नहीं खोना न खोना न खोना न खोना छोड़ के आया मम तक इछाया द्वार तिहारे में आया अब तुम मुझे से जुड़ लुबंधन जनम जनम में भरे माया छोड़ के आया मम तक इछाया द्वार तिहारे में आया अब तुम मुझे से जुड़ लुबंधन जनम जनम में भरे माया धूल चरन की मिल जाये तू धूल चरन की मिल जाये तू फिर के साहे रोना चरन कमल अब नहीं खोना चरन कमल अब नहीं खोना छूलने दो इन चरनों को छूलने दो इन चरनों को बन जाने दो सूना चरन कमल अब नहीं खोना न खोना, न खोना, न खोना, न खोना ग्यान के दाता प्रेम के सागर खोया प्यारी जगा दो आकर जन में मरने का बंधन काटो मेरे प्यारी को अमरे बना दो ग्यान के दाता प्रेम के सागर खोया प्यारी जगा दो आकर जन म मरने का बंधन काटो मेरे प्यार को अमरे बना दो तेरे नाम के सिवा साहिब जी तेरे नाम के सिवा साहिब जी जीवन में कुछ होना चरन का मल अब नहीं खोना चरन का मल अब नहीं खोना छूलेने दो इन चरनों को छूलेने दो इन चरनों को बन जाने दो सुना चरन का मल अब नहीं खोना चरन का मल अब नहीं खोना तुम हो पारस मैं हूं लूहा छूलेने दो इन चरनों को चूलेने दो इन चरनों को बन जाने दो सुना चरन का मल अब नहीं खोना चरन का मल अब नहीं खोना गोले सद्गुरुदेव की साहे बंदगी बहुत संदर अब आएं भजन के लिए आप समय नहीं है जो भी है एक भजन में पूरा हो गया हाँ अब एक निवेदन है भाई लोग भी जैसे बहुत दूर दूर बैठे न आप लोग सट के बैठे और थोड़ा सा आगे बढ़ लीजे आगे बढ़ करके और माता बहने भी साधी बहने आ गई है तो आगे बढ़ करके आप लोग बैठ लीजे हाँ जल्दी से आप लोग बढ़ करके बैठे कुछ दो लाइन आप छोड़ करके एक लाइन छोड़वा दे जल्दी से बढ़ जाएं बढ़े नहीं पंदर नहीं पंदर नहीं जो लोग आगे बढ़ने कह रहे हैं आप लोग सांती से लोगों को साइजस्ट करें अब आएं अब हम साध्य बहनों के भी विचार सुनेंगे जो साध्य बहने कुछ बहुँ सारे साध्य बहने आई हैं और एकदम नीमित रूप से ध्यान के सत्र में भाग ली हैं ध्यान की हैं मैं सबको तो समय देना मुमकिन नहीं है मैं पोटेडी से आई हुई साध्य संतुस्टी साहब से निविदन करता हूँ कि आप आएं और आप कुछ मिनट में अपना अनभाव सेयर करें बोलेश गुरु कबीर साहब की जै शंत समाज की भक्त समाज की मेरी मनमंदिर क्या राद परमपुजी गुरुदेव जी मुद मंगल मैं संसमाज धर्व प्रेमी शिजनो माता बहनो एवं प्यारी प्यारी बच्चो मेरे लिए भी आग्या हुई है आग्या पालनार्थ कुछ देर निविदन है मैं आप सबसे सिर्फ यही कहना चाहूंगी लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती हम सब को हिम्मत करना है सुरू सुरू में जब बैठते हैं तो सरीड भी शात नहीं देता है मेरा खुद का अनुभव है अब तो आस्रम में आ गई तो लगातार बैठना होता है लेकिन शुरू बार आस्रम में रहने के पूर जब मैं अटेंड की आप लोग तो बहुत अच्छे हैं किसी नहीं कहा कि हमारा पैर में दर्द हो रहा था कि कुछ लेकिन जब मैं पहले बार यहां सिविरा टेंड की तो गुटनों में दोनों गुटनों में इतना दर्द है कि मैं चल नहीं पाती थी और घर पर ही रहना होता तो सायथ कर भी ना पाती लेकिन सेयोग ऐसा कि दूसरे साल मुझे आस्रम में दाखिल होना पड़ा आस्रम में जब मैं आई तो लगातारी करम चला और आज मुझे महसूस होता है कि वाकई में ध्यान हम सब की आउशकता है जब मैं पहले बार यहां आई थी तो वही आप लोग बता रहे थे वही बात मेरी भी थी एक विचारों का करम चलता था मैं एक ऐसे परिवार में पली बढ़ी जहां मेरे माता पीता भाईया भावी कोई उचे आवाज में बात नहीं करते थे बहुती शालिंता से बात किया जाता था अश्वर मेरा सम्मान करते थे प्रकार से हर बात पूछते थे, कभी डानते नहीं थे, तो वहीं बात याद आती थी, कि मेरे भावी इतनी अच्छी है, भावी मुझे एक कहती थी, मेरे पिता जी ऐसे है, मा ऐसी है, तो वो सब क्रम चलता था, कोई गलत बाते नहीं होती थी, फिर भी से सोंचते सोंचते सीर में दर्द होने लगा था, और इतना दर्द होता था कि मैं बता नहीं सकती, लेकिन आज क्रम बिल्कुल उल्टा है, जब मुझे थोड़ा भी कुछ मैसूस होता है, हरारत है या सीर में दर्द है, मैं सिधा ध्यान करती हूँ, और ध्यान से मुझे आराम मिलता है, आप लोग ध्यान देंगे, आदमी दो प्रकार से सीर दर्द होता है, एक तो तब जब गर्मी शरीर में होता है, वो मस्तिस्क में चड़ता है, तब वो सीर दर्द होता है, तो ऐसे इस हिती में हमें अपना बिश्तर छोड़कर की खूली हवा में जाना चाहिए रात में भी खूली हवा में टहलना चाहिए और सुबा सुबा खूली हवा का शेवन कना चाहिए तो आपका सिर्दर्द ठीक हो जाएगा और दूसरी बात आप थोड़ा भी तनाव में आ गए हैं और आपका सिर्दर्द हो रहा है तो सारे तनाव को छोड़ दीजे सारे संकल भी पेल को छोड़ दीजे और आप ध्यान में लोटाएं आपका सिर्दर्द ठीक हो जाएगा तो हम यही कहना चाहेंगे कि आप सब लोग इस करम को बनाए रखेंगे यहां के वाद साथ दिन के लिए कोशन होता है सब को विवस्तित पूरे समय तो नहीं हो शक्ता की लंबे समय के लिए लिकिन एक हम लोग यहां पर सिख्छले निकले आए हैं प्रे मारग और स्रे मारग तो प्रे मारग में तो हम लोग चलते आई ही रहे हैं प्रे मारग हमको अच्छा लगता है यह राग रंग काम भोग सब अच्छा लगता है लेकिन अनादी से हम रचे पचे हैं तो लगता है कि यही जीवन अच्छा है लेकिन स्रे मारग, तियाग मारग, कितने लोग कहते हैं, आश्रम में के बाल मंदन नहीं कराएंगे, तब तो आएंगे, लेकिन ये अलग चीज है कि आश्रम में आने के बाद मन अपने आप बदल जाता है, तो बात ये है कि ये शाधू जीवन है, देखने में बड़ा नीरस लगता है, उबढ़ खावर लगता है, लेकिन अंतिम परणाम क्या होगा? इसका अंतिम परणाम अच्छा ही होगा, शुखद होगा, इसलिए आप लोग घबराएं नहीं, एक आंत में बैठें, अपने मन को करेंगे, तो महां की गंदगी उड़ उड़ करके आपको खासी आगी, आपके दम घुटने लगेगा, और कहेंगे कि हम से ये नहीं हो पाएगा, तो आपको ही कहेंगे, आपको कि छोड़ दीचे, फिर उसी में रहना पसंद कीजिए, तो आप कहेंगे कि नहीं, हमें तो साफ़ाई पसंद है, तो साफ़ाई पसंद है, तो क्या करेंगे, आपको वो गंदगी को हटाना ही पड़ेगा, ऐसे ही जब आप ध्याने बैठेंगे, तो आपके अनेक प्रकार के संसकार चलेंगे, जो कुछ देखे, कि ये और सुने होगे हैं, वो संसकार सामने आएंगे लेकिन उन संसकारों से घबराना नहीं है, यदि उन से मुक्ति पाना है, तो उसका साख्शी होगर के बैठना होगा, और धीरे धीरे ओ दिन आएगी, जब साहब जी आज कह रहे थे, यदि हम आंखों को बंद कर लें, कान को बंद कर लें, होठों को बंद कर लें, तो वो या केमरा लगा रहता है उधर से आप होएं पता भी नहीं चलता है उनको अब मैं निवेदन करता हूँ साद्वी सुमन साहिब से आप भी आएं और पांच मिनिट समय भागा जा रहा है और बहुत सारे संतों के भी और हमारे वरिस संत हैं उनके भी विचार सुनेंगे अपना अनभव आप सब साध्वी बहने हैं संत लोग हैं एक से को प्रवक्ता हैं यहां तो ध्यान के संबन में अच्छी बात कर रहे थी संतुष्टी साहिब भी ध्यान के संबन में और आप क्या अनभव करते हैं आप को यहां क्या लगा वो सेयर करिए लोगों को बताईए ताकि लोगों को भी प्रेणा मिले प्रेम से बोलिए सद्गरु कबीर साहिब की जै संत समाज की जै भक्त समाज की जै परम सरद्धे परम पुज्य गुरु देव जी अर्चनी वंदनी संत समाज एवं मेरी साधवी बहनो ससंग प्रेमी आत्मी बंधो एवं भक्ती में मेरी माता बहनो आज हम सब का परम सौभाग्य है कि इस स्री कबीर संसान नया पारा में हम सब सबताहिक ध्यान सिवीर का पुरा-पुरा लाव ले पाए यहाँ सिवीर में भाग लेने के लिए फारम भरे होंगे लेकिन किसी की तव्यत खराब हो गई होगी या किसी के साथ और कुछ घटना घड़ गई होगी तो लोग नहीं आ पाए होंगे लेकिन हम लोगों के साथ ऐसी कुछ घटना नहीं घटी स्वास्थे भी सही रहा तो हम लोग इस सप्ताहिक ध्यान-सिविर का पूरा-पूरा लाब ले पाए सचमुच में हम बहुत ही सौ भागे साली नहीं है और मेरा तो इस नया पारा आसरम में जो ध्यान-सिविर है उसका मेरा यह जो बिशरा साल है यानि 99 से मैं इस नया पाराराजिम का ध्यान सी रटेन कर रही हूँ 99 से एक भी साल ऐसा मिश नहीं हुआ है हर साल मैं की हूँ तो मैं तो अपने आपको बहुत ही सबागे साली समझती हूँ और आगे भी अगर सरीर स्वास से अच्छा रहा तो आगे भी मैं अटेंट करना चाहूँगी तो सच मुझ में इतने दिन के ध्यान काल में मुझे यही अन्भा होता है कि कहते हैं जिस प्रकार से महापूर्सों का जन्म एक सुब घड़ी, सुब बेला और सुब नक्षत्र में होता है इसी प्रकार से ध्यान एक महान तत्व है और इसका भी जन्म एक विशिष्ट अवसर, एक विशिष्ट अवस्था, एक विशिष्ट गहराई और एक विशिष्ट स्वास्था चाहिए तभी ध्यान का जन्म हो सकता है हम एक सब्ताह में पुझ्य गुर्देव जी से भी और स्री विवेक साहे जी से भी सुने हैं कि ध्यान के लिए दो प्रकार के वातावरन चाहिए पहला है बाहे वातावरन और दुसरा है आंत्रिक वातावरन बाहे वातावरन याने स्वक्षता हो पवित्रता हो शांत माहूल हो और खान पान में सादापन हो तभी ध्यान का जन्म हो सकता है हम लोग घर में ध्यान करते हैं लेकिन उतना ध्यान क्यों नहीं लगता है क्योंकि अससच वातावरन नहीं रहता है सांत महोल नहीं रहता है खान पान भी ज़्यादा चर्फरा खाते पीते हैं तो उससे भी मन सांत नहीं होता है तो इसलिए हमारे जीवन में ध्यान का जन्मतब हो सकता है जब हमारा बाहे वातावरन सुन्दर हो और दूसरा है आंत्रिक वातावरन हम सब एक सबता का तक अंधों कि ये हैं कि ध्यान के लिए संग का त्याग निश्चित जरूरी है अगर कोई साथी ले करके आये रहे होंगे तो उनसे बाचीत होती रही होगी या और भी बात वैभार होता रहा होगा कि साथी है तो कैसे बात वैभार नहीं करेंगे तो वो लोग तो ध्यान का पूरा-पूरा लाव नहीं लिए होंगे क्योंकि ध्यान के लिए हम सब सुने हैं कि ध्यान के लिए असंगत्व चाहिए अलग धलग चाहिए तभी ध्यान का हम लाव ले सकते हैं दुसरी बात है ध्यान के लिए पूरा अना सक्ति चाहिए, आ सक्ति रही, प्राणी और पदार्थों के प्रति अगर आ सक्ति रहेगी खाने, पीने, देखने, सुनने में, या राग द्वेश रहेगा, सरीर तो ध्यान में बैठा रहेगा, लेकिन मन हमारा किसी प्राणी और ध्यान सिर में अन्भव किये हैं, तो इस तरह से ध्यान के लिए बाह और आंतिक वातावरन दोनों सुन्दर होना चाहिए, दोनों माहौल अच्छा होना चाहिए, तभी हम अंतर की गहराई में पहुँच सकते हैं, तो हम सबने पुझ्य गुर्देव जी से, हमारे पुझ् सुन्दर सुन्दर ज्यान की बाते सुने हैं, इसे हम यहां तो अभ्यास किये ही हैं, अपने घर जाकर के इसका अभ्यास करें, मन में वायराग्य लाएं, तभी पूनसार्थत्ता हो सकती है, नहीं तो चार दिन के और छोड़ दिये, तो हमें पुरा लाफ में मिल सकता है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा, और आगे अगर ऐसा समय मिले, तो आगे भी इसी तरह से ध्यान अटेन करना चाहूंगी, और अपने जीवन को सुन्दर बनाओंगी, तो परम पुझ्य गुर्देव जी के चरणों में कोटी-कोटी नमन करते हुए, पुझ्य संतों के च हैं कि शादवी सुस्री समता साहिब से निवैदर करते हुँ कि आप आएं और आप भी अपने विचार रखें बोलिए सद्गुरु कबीर साहेवे की जै सद्गुरु स्री अभिलाज साहेवे की जै सद्गुरु स्री सरनफाल साहेवे की जै संत समाज की जै भक्त समाज की जय, भक्ती मती माताओं की जय बड़ी खुशी की बात है कि आज हम सब ध्यानार्थी परम पुझे गुरुदेव जी के सरक्षन में साथ दिन तक इस सीविर में भाग लिये और किसको कहां तक कितनी सफलताई मिली ये सब का अपना अपना नुभाव है अपने आत्म की और केंद्रित होने के लिए ये ध्यान सीविर का सुनारा आउसर हम सब को मिला हुआ है जैसे शरीर के लिए भोजा नावस्यक है उसी प्रकार मन को स्वस्था रखने के लिए ध्यान आवस्यक है एम्निटी पावर के बारे में आप हम सब कोरोना काल से ही जानते हैं कि सरीर की रोक प्रती रोधक छमता को बढ़ाने के लिए एम्निटी पावर चाहिए और एम्निटी पावर मेडिकल में या अपने घर में घरेलू नुक्से हैं या फल फुरूट हैं इनसे एम्निटी पावर बढ़ती है लेकिन मन की एम्निटी पावर बढ़ाने के लिए ध्यान चाहिए और इसका ग्यान सद्गुरू कवीर सहब जी को आज से 650 वर्ट से पुर्वा उसे ग्याद था तभी तो वो ध्यान के बारे में कहे हैं सद्गुरू कवीर सहब जी ने कहा है कि सहज ध्यान रहू सहज ध्यान रहू गुरू के वचन समाई हूए उनके आदेशों को अपने जीवन में आतमसात करना बिना गुरू के हम ध्यान नहीं कर सकते यहाँ ध्यान सीवर में आए हैं तो गुरुदेव जी के निर्देश अनुसार हम ध्यान किये हैं उसी प्रकार हमारा जो ब्यावहारिक और परमार्थिक जो मार्ग है ओ बीना गुरु के सुधर नहीं सकता अभी युवा सांथी लोग कह रहे थे कि हमारे दादा जी हमें प्रेना दिये नाना जी प्रेना दिये आप लोगों से हैं गुजारी सै कि आप लोग अपने घर में जाकर अपने पापा से कहिए कि पापा चलो ध्यान सीविर चलते हैं अगले वर्स अपने पापा को प्रेणा दीजिए आप नाना से और दादा से प्रेणा पाएं तो आप अपने दादा और नाना से प्रेणा पाएं तो आप अपने पापा को प्रेणा दीजिए कि चलो पापा ध्यान सिवीर करते हैं ये ध्यान सीविर अंतर जगत की आत्रा है, अपने आत्म की ओर लोटने की आत्रा है, और इसके लिए चाहिए एक आगरता, बिना एक आगरता के ये ध्यान जो है सफल होने वाला नहीं है, इसलिए हम ध्यान सीविर में आए हैं, हम सबका परम सभाग्य हैं, ये जागने की प्रेडायू एक थिए भुटी ल पह Hetताई business नेई कहा वहीं वह रहुत enterprise इंद्रति हैरने प्रेड़ाने में भुट सब्माने में आकर अपने जीवन को सुंदरू के लिए अपने जीवन को ठ्याक परनी जाने के लिए हम जागे और दुस्तर royal जागी ट्यागन सबसी आई गुजारी साए कि आप हर वर्ट साइए और इस ध्यान सीविर में भाग लिजिए और अपने जीवन को सफल बनाने के लिए संद गुरु जनों की वानियों को अपने जीवन में आत्म साथ करें ताकि आप सुधरे, आपका परिवार सुधरे, आपका गां सुधरे और आप से प्रेणा लेकर और लोग भी इस रास्ते पर चलने के लिए अपना कदम आगे पढ़ाएं मैं परमपुजय गुरु देव जी और संद गुरु जनों की चलनों में नमन करती हुए आप सब के प्रती अभार व्यक्त करती हुए मैं पनीवाने को विराम देती हूँ बोलिए संद गुरु देव की जय अभी हम सब शाधी बन की विचार सुन रहे थे इस अवसर पर चंद्रकला साहथ भी आई हैं हाला कि वो ध्यान सुर में भाग नहीं ली है फिर भी और सब लोग एक से एक वक्ता हैं मैं ज्यादा नहीं दो से तीन मिनट ही आप से चाहूंगा आप आएं और अपनी बात कुछ रखें प्रेम से बोले सत्गुरु कबीर साहिब की आदरणी परंपुज्य परंश्रद्धे स्री साहिब जी इस मंच पर या इस सिवीर पर आई हुए सभी संत गुरुजनों के स्रीचरणों को कोटी कोटी नमन मेरे सभी साधी बेहने भक्त समाज भक्त मति माता हैं भाईयों एवं बेहनों साहिब जी ने ठीक ही कहा कि मैं सच में इस सिवीर में भाग तो नहीं ले पाई थी पर आज से पहले परंपुज्य स्री स्रूपलीन साहिब अवलाज साहिब जी के सानिद्ध में काफी समय तक ध्यान सिवीर में आती रही साहिब कह रहे हैं कि अपना अपना अनुभा हो तो कम समय में थोड़ी सी बात में कहूं और आप जादा समझें पहले पत्र लिखा करते थे लोग आजकल तो मोबाईल की जमाना है तो नीचे में यह लिखते थे मैं कम लिखूँ अब आप ज़्यादा समझें ऐसा लिखा ज़्यादा सही बात है ना साहिप का एक सब्द है वो कबीर बीजक में से नहीं है वो सब्दावली से वो सब्द ये है संतों गगन मंडल करो बासा जहां देखो अजब तमासा ये जो ध्यान सिवीर की उपलब्धी है वास्तविक में कहा जाए क्या कहूं कुछ कहा न जाए अब कहे बीना कुछ रहा न जाए ये समस्या है अनभव की बात अनभवी ही उसको अपने आप में भाब सकता है अब गगन मंडल जो सब्द है साहिब ने रूपक लिया है जैसे आकास को गगन मंडल कहते हैं हमारा ये सरीर भी एक अखंड ब्रहम हंड है अई इसमें गगन मंडल क्या है आप जान सकते हैं क्योंकि आप सब अनभवी हैं और वहाँ पर जब मन को अपना कैंदरित यह जीव कर लेता है तो वास्तवीप में परम सांती, परम अनभूते और परम सुक जिस सुको को प्राप्त करने के बाद दुख का कदाचित कभी भास नहीं होता उस तत्त को प्राप्त कर लेता है जीव और यही ए ध्यान सिवीर की मेरे अनभाव से उपलब्धी है और ओरों को नहीं कह सकती पर मेरे जीवन की अजब उसका सतत अभ्यास हो जाता है न तो सद्गुरु कभीर ने एक पंग्ती कहा है संतों सहज समाधी भली फिर तो आपकी जीवन की दिनचरिया में और ध्यान जो है समाहित हो जाएगा फिर जहाँ जहाँ डोलू सोई परिकरमा आगे की पंग्ती आप सब जानते हैं ज़्यादा कुछ न गहते हुए इन्ही सब्दों के साथ संत गुरुजनों सभी की चरणों में कोटी नबन करते हुए वाडी को विराम साहे बंदगी निश्चिति जो साधक शाधन पत में चल रहा है उसको मन की इस्ति और ध्यान समाधी में सांती इस्ति का अनभा होता है अभी गगन वंडल की बास सुन रहे थे कई एक शाधना के आयाम है कई सोपान है कई साधक आख बंद करके ध्यान करते हैं और मस्तिस्क में गगन मंडल मतलब मस्तिस्क उसमें जो आवाज होती है उसमें अनेक प्रकार की कलपना करते हैं भावना करते हैं अब उसी में तलीन हो जाते हैं और आप सब को पता है कि जब हम किसी में एकदम तनमय हो जाते हैं चाहे सब्द में, नाद में या बिंद में तो फिर दूसरी चीज़ का भान नहीं रहता तो उस छण तक आदमी सब कुछ को भूला रहता है और जब एकागरता के लिए है लेकिन सजग चित हो करके जब साक्षी हुआ जाता है हर चीज़ का साक्षी तो और मन मजबूत होता है और वो जीवन की घटनाओं को भी साक्षी तरीके से देख सकता है साक्षी ततस्टवाव से आएं अब मैं विचार रखने के लिए निवेदन करता हूँ स्रद्धे संस्री हरेन साहिब साहिब आप भी दो से तिन मिनट में ही अपनी बात रखेंगे क्योंकि साहिब जी का आने का भी समय हो रहा है और दो तिन हमारे साहिब लोग बाकी है बोलिये स्री शद्गुरु देव की सुस्ती से नहीं चुस्ती से बोलिये स्री शद्गुरु देव की विश्वन्दनी शद्गुरु कभी शाहिब के चापावन चरणों में नमन करते हुए भोध दाता, घ्ञान दाता गुरुदेव जी के पावई प्रिन चरणों में नमन करते हुए इस घ्यान की गंगा को ध्यान की धारा को आगे बढ़ने वाले परमपुझ धर्मेंद साहिब जी के चरणों में नमन करते हुए वंदनी संसमाच, उपस्ति सजनों, मात्रिशक्ति देवियों तथा शाद्वी भहनों ज्यादा गहरी बाते तो आप लोगों ने ये पहली बार नहीं परमपुजे गुरुदेव जी से ही सुनते आ रहे हैं ये हम सब का सवभाग्य है लेकिन आज हम इस ध्यांस्वीर की अंतरगत इस सत्य को इस सत्य को ले करके जाएंगे जैसे यहाँ पर कोई कलाकार भी हो सकता है जो चित्र बनाता है, मूर्ती बनाता है कोई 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 किसी प्रकार का किसी चीजों का अविश्कार करता है वस्तु अपने आप में गड़ा हुआ नहीं होता आप चले जाए निमोरा अभनपूर से आगे जो है निमोरा वहाँ कोई मूर्ती कार मूर्ती बनाता है आप उनसे पुछे कि अब तक के समय में आपने जो मूर्ती बनाई है उस मूर्ती का पेक्षा आगे चल करके आप किस प्रकार का निर्मान करना चाहते है उससे और बढ़िया बने कि उससे और घटिया बने उत्तर क्या मिलेगा उससे बढ़िया आच्छा आप लोग तरब भी मैं चलता हूँ थोड़ा आपकी सासु मान ने आपको या आपकी माताजी ने आपको हलवा पूड़ी या कोई चीज मिठाई बनाने के लिए कहा और आप से बिगड़ गया आने वाले समय में फिर से वही आइटम बनाने के लिए होगा हरेली देवाली होली में तो आप उसको किस प्रकार से बनाएंगे बिगाड़ करके की बना करके जोर से बोलो बना करके ये महापुरुष जो ध्यान की परकृरिया बताते हैं सेम तुसुम वही उदारण है अब तक जो हमने जीवन जिया है अब तक समय तक जो हमने जीवन जिया है 20 साल, 25 साल, 50 साल, 60 साल, 70 साल कोई इसमें गलानी नहीं करना नराज मत होना इसके लिए मैं पहले शमाचा चाहता हूँ अब तब जो हमने 20 साल, 40 साल, 50 साल, साल तो जीवन जीए है ना साहब ये पूरा रफ है वाणी में, भावनाओं में करने में, रहने में, बेवार में आप थोड़ा सा आंकलन तो करिए कितना उसमें हमने रफ जीवन जीआ है वही रफ से फेर की और बढ़ने के लिए वही पत्धर से मूर्थ की और बढ़ने के लिए वही जो उबढगाबढ भोजन हमने जो बनाया उससे स्वाजिष्ट भोजन बनायने की ये कला, ये सीख, संदेश, ये संत महापुरस देने के लिए आपको बुलाते हैं तमन्ना दर्दा दिल में है तो कर खिदमत पकीरों की नहीं वो लाल मिलता है अमीरों के खजानों में मेरा निविदन है कि जो हमने आज इन महापुरसों से सीखा इन सीखो को केवल संद महापुरसों पर हम टिपेंड न करें बस मेरा एक छोटा सनिविदन है कि आपके घर में कोई दुखी सुखित कोई कारिकरम हो इसमें चलो नवापारस से साहब लोग बुला लेते हैं कोईन कोई संद मिल जाएंगे सथी निप्टाने के लिए कि आपके घर में कोई दुखित कोई कारिकरम हुआ दुखशू का कारिकरम उसमें काम निप्टाने के लिए बुला लें इसका मतलब है जिंदगी और जिंदगी कुदेश को हमने नहीं समझ पाया अगर यहीं तक हम सिमित रहते हैं तो लेकिन जीवन को अगर जीना है आप हम आने वाली पिडियों भी अच्छी संदे से एक सबक देना है मतलब है ध्यान हमारी जीवन की आउसे है जो हर बिमारियों का समाधान है अगर हमारे अंतरकरन में ये बातें बैड़ती है तो निशितरू से हमारे घर का देखना, सुनना, बोलना, चलना हर यावत बैवार और इतना सुन्दर होगा कि दियान आपके जीवन का एक स्वास बन जाएगा समय इंकार कर रहा है इतने कहा करके अपने बातों के राम देता हूँ शाहिब बंदगी शाहिव बहुत बहुत धन्यवास श्री साहिव जी को आएं अब मैं निवेदन करता हूँ सक्री आश्रम से प्रधारे हुए स्रद्धे संस्री गुरु जतन साहिव जी से आप भी कुछ मिनट अपने विचार दें साहिव जी आप भी परंपुज्य श्री शाहिव जी बंदनेशन समाज उपस्तित नेड़चिर विवे की बंदों श्रद्धामति देवियों प्यारे बच्चों ध्यान सिविर शाधना का केंद्र है हमारे मन और इंद्रियां बहिर मुख है उसको हम कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं कंट्रोल करने के लिए गुरु की आश्कता है अगुरु हर समय नहीं मिलता हर जगा नहीं एक शीविर के माध्यम से शद्गुरु और संतों के शानित्यम रह करके हमारे मन और इंद्री चंचल है उसको काबु करने के लिए एक मात्र अस्थल है शद्गुरु कहते है कहां ही कबीर ते उबरे जाहिन मोह शमाए वहीं उबर सकता है जिसके मन में कहीं भी मोह नहो यह जीवन अनौन मिला है यह बार बार यह अवसर नहीं मिलेगा महात्मा बुद्ध कहते हैं भिक्छुओं यह जनम मरण के जो चक्र चल रहा है कब से है तुम्हें पता है भिक्छु कहते हैं नहीं भनते नहीं यह अनादी काली नहीं अनादी काल से तुम्हारी आत्मा है प्री के भियोग और अप्री के शंजोग में भटक रहा है भिक्छुओं कब तक भटकते रहोगे जब तक से गुरू के द्वारा प्रकृति और पुरुष का भिन अभिवेक नहीं होगा तब तक वैराग नहीं हो सकता है और तब तक राग समाप्त नहीं हो सकता है उस राग को समाप्त करने के लिए ही या ध्यान की आउस्कता है जब तक हम गुरु के शानित्य में रह करके ध्यान नहीं करेंगे यहां के खाना, यहां के पहना पहनना, उड़ना बोलना, चलना शब कुछ शंतुलित है और यह प्रक्रिया हम साथ दिन तक यहां आकर कर लिये और अपने यह बानगी है लेकिन हम लोग अपने घर में जा करके यह अभ्यास खुद करें चाहे बच्चे आये हैं, जवान आये हैं, बुड़े आये हैं घर में भी अपना अनुशासित करें, खुब अनुशासित में रह करके अपने परिवार वालों को तभी ध्यान सफल हो सकता है अतभी शाधना पक्का हो सकता है, और हमारी जो जनम मरण के जो चक्र है उस समाप्त हो सकता है इसलिए शद्गुरु कबीर के जो बीजक है, उसका घर घर में पाठ होना चाहिए और अध्यन भी होना चाहिए सद्गुरू स्रीय अभलास साहिब जी का जो दिया हुआ जो बीजक व्याक्ख्या है दोनों घंड में पुज्य संस्री धर्मिन साहिब जी के बीजक कभीर बीजक का रतन है इसारी ग्रंथों को खुब अध्यन होना चाहिए तुरूटी धोती छाया जब तक जीवन है तब तक मिलेगा खेती नौकरी बेपार के बल पर लेकिन खेती नौकरी बेपार चार यच्छे घंटक होता है पूरा समय बाकी है उस समय को हमें ध्यान में नियुजित करके शेवा स्वध्धाय और साधना में जीवन जीएं उसी के लिए या सीख बान गिर लेने के लिए गुरू और संतों की सानिद्धे में आये हैं यहां से बहुत बड़ी शंपत्ति लेकर के आप सब जाएं और अपने जीवन को तरासें इसलिए शद्गुरू स्रिबलाज साह जीवन का मुख्या मांजने का अपने आपको साधने के लिए क्या चीज है विवेक और वैराग्या विवेक करो मैं कौन हो कहां से आया हूं कहां कब तक रहूंगा सब कुछ छुटेगा धन छुटेगा तन छुटेगा जन छुटेगा मैं किसमें भटक रहा हूं सदक लिए चुटने वाला है इसलिए जब विवेक करोगे तभी मन में वैराग्य होगा तभी राख चुटेगा तभी अपने में आत्मा में चित जुड़ेगा तभी मोक्ष हो सकता है अब मोक्ष पाने के लिए नर्शरील मिला है और उसके लिए किवल हमारा भेश नहीं कपड़ा नही गिरहस्त हो विरक्त सबका अधिकार है मोक्ष पाने में उसी के लिए यहां पर ध्यान सीवी लगाए जाता है मैं अपने वाले को विराम देता हूँ आप सबको धिन में वालेता हूँ बोलिये सद्गुरु देव की जये थोड़े में स्रद्धे स्री साहिब जी ने बहुत सुंदर बात कही कि कैसे हमारे जीवन में ध्यान उप्तरे और कैसे हमारे जीवन में हम वेवेप वेराग के पत पर चल करके सांतिला प्राप्त कर सकते हैं अब स्रद्धे स्वामी जी रतन साहिब जी का क्रया से बढ़ा रहे हैं वो भी इस ध्यान स्विर में भाग लें वहीं ले जाकर के दें वहीं स्वामी जी पांच मिनट अपना विचार दीजे सब लोग बड़े बड़े वक्त हैं मैं देकर समय देने में भी घबराहट होती है कि इनको क्या कहूं लेकिन आयोजिकों की तरफ से बार-बार संकेत भी मिल रहा है कि इतने समय में पूरा करना है मैं भी दूइधा में हूँ लेकिन छमा चाहूंगा आप सबसे एक बार सभी लोग प्रहम से बोलेंगे बोलो सद्गुर कबीर साहिब की परमाधरने संसमाज प्रियसर जनो तथा देवी और देवताओ तथा छोटे-छोटे बाला कूर बालकाओ आप लोग साथ दिन के द्यान सिवर में जो भाग लिये हैं बहुत ही सो भाग साली है इससे बड़ा और कोई सो भाग है यह नहीं इससे बड़ा कोई सो भाग संसार में नहीं है कियोंकि इस सो भाग से सो भाग साली क्यों है कियोंकि द्यान करने से अंदर का कच्रा दूर हो जाता है द्यान करेंगे तो अंदर का कोई भी कच्रा नहीं रहेगा कच्रा ही उसको दिन रात भुलाता है दिन रात उसको नचाता है अब ज़द ध्यान करेंगे तो दुखकचरा है वो बिल्कुल निकल जाएगा कोई कचरा ही रहेगा संसार के सारी संपत्ते ये 36 गड़ नहीं पूरे संसार के सारी संपत्ते को एक तरफ रखा जाए और जीवन को एक तरफ रखा जाए फिर भी सारे संसार की संपत्ती जीवन के आगे नहीं तोच सकते क्योंकि संपत्ती है वो छणक है संपत्ती अपनी जगे पर है लेकिन वो निर्वाई की चीज है उससे केवल सरी का निर्वाई होगा कपड़ा बढ़िया पेनेंगे बोजन बढ़िया करेंगे मकान बढ़िया करेंगे गाली को बढ़िया खरी देंगे ये सब होगा लेकिन जीवन को नहीं समझ पाएंगे जीवन को समझने के लिए ध्यान की ज़रूरत है जब ध्यान आप करेंगे और ध्यान में जब मौन हो जाएगा मन मौन मन को मौन करना है मन ही तो खुदर-बुदर कर रहा है मन ही तो नचा रहा है जैसे बाजीगर है बंदर को नचाता है कभीर साम ने बीजक में कहा है बाजीगर का बांदरा ऐसा जीव मन के साथ यह से बाजीगर बाजीगर है बांदर को नचाता है इसी परकार से जीव इसी परकार से मन जीव को नचा रहा है जीव को नचा रहा है कितने दिन बर भटकते हैं लेकिन आप द्यान किये हैं द्यान में आये हैं वो साथ दिन में कितनी सांती मिली है तो सांती को अगर आप चाहते हैं सांती को प्राप्त करना चाहते हैं तो द्यान कीजिए द्यान का ये पहला आउसर है पहला जीवन है अगर आप ध्यान करेंगे तब ही जीवन को आप समझ पाएंगे जीवन को नहीं समझ पाएंगे जीवन को समझने के लिए ध्यान की जरूरत है ध्यान की जरूरत है ध्यान में मन एकागर हो जाता है तब अपने सरुप का बोध होता है कहते हैं कि ध्यान नहीं करना चाहिए ध्यान नहीं करेंगे तो मन इधर उधर भठकाएगा ध्यान करने से दिर्ष्टा का बोध होता है ध्यान करने से अपने आपका बोध होता है ध्यान करने से अपने आप में इस्तिती होती है और जब आप में सित्य हो जाएगी तो संसार बोना बोना जानते हैं बोना लगेगा संसार बोना लगेगा इस तरी बोना लगेगे दंपत्ती बोना लगेगे सारे संपत्ती बोना उसके आगे कुछ है ही नहीं आप ईस्वर के ईस्वर हैं आप भगवान के भी भगवान हैं सब भगवान बैठे हैं ये भी सब भगवान बैठे हैं भगवान है अंदर का केवल कच्रा निकलना चाहिए और कच्रा निकलेगा ध्यान से निकलेगा बगर ध्यान के कच्रा नहीं निकलेगा कच्रा निकालने के लिए ध्यान चाहिए, उतना समय में ने पास नहीं है, बीजक में बहुत, बीजक का आपको लोगों का अद्रन करना चाहिए, बीजक में बहुत मसाला भरा हुआ है, बहुत ग्यान भरा हुआ है, अगर आप बीजक का अद्रन करेंगे, तो आपके अंदर क कच्रा भी निकल जाएगा, ध्यान करेंगे तब भी निकल जाएगा इसलिए मेरे पास अतना समय नहीं है मैं इतना ही कह करके अपनी बाड़ी को बिराम देता हूँ, कि जो ध्यान यहां किये है, वोई ध्यान को आपको घर में भी करना चाहिए, बाल बच्चों को भी सिखाना चाहिए, और जब ध्यान सब लोग सुख जाएंगे, घर में जगड़ा नाम की चीज नहीं, घर में दुरबुद्धी नाम की चीज नहीं, घर में ऐसा बाता बरन बन जाएगा कि क्या पूछना, इसलिए बहुत सुन्दर मुका मिला है, ध्यान का सुन्दर मुका मिला है, इसलिए ध्यान करके अपने आप में मस्त होना चाहिए, मस्ती अपने में है, जिंदिगे में जिंदिगे का राजपाना चाहिए, मन और इंद्रियों को दो बिशे हैं स्वा और पर जिसको सासरों की बासा में प्रकित और पुरस भी कहते हैं जड़ और चेतन भी कहते हैं दिर्ष्टा और दिर्ष्ट भी कहते हैं स्वा और पर भी कहते हैं लेकिन हम दिर्ष्टा हैं लेकिन दिर्ष्ट में भूल गए हैं दिरसे को सब कुछ मान लिए है, जो कुछ है वो जमीनी है, जो कुछ है वो धनी है, जो कुछ है वो विस्त्री है, जो कुछ है वो परवारी है, ऐसा हम लोग भूले हुए हैं, तो इसी भूल को मिटाने के लिए ध्यान की जरूरत है, अज़ ध्यान करेंगे, इस सारी भूल म मस्त हो जाएंगे इनी सब्सक्राइब के साथ में अपनी बाणी को बिराम देता हूं बहुत सुंदर पोजय स्वामे जी हम तो बच्पन से जानते हैं छोटे छोटे रह तब से हमारे जनम्भू में जाते थे और एक अच्छे वक्ता है लेकिन अब भई समय है अब मैं स्रद्धे संस्री कृपा सर्म साहिब जी से निवेदन करता हूं कि आप भी कुछ मिनिट अपने विचार हम सब के बीच रखे सुनते सुनते आलस चंडाल भी घेरता है आईए इस आलस चंडाल को नया पारा के बस स्टेन तरफ पहुचाएं साधन है जैकारा है भोलिये स्ट्छुरुक वीर साहिब की शद्ध्धुरु रामशुरश शाहिब की स्ट्गुर विलश शाहिब की स्रद्धे संस्री शरनपाल शाहिब की अमरिश शाहिब की संत शमाज digital भत शमाज digital मंगल मैं मंगल करन मंगल रोपक बीर ध्यान धरत नाशत शकल करम जनित अग्य पीर अजर्य मरत्र काल शत जो अनंत चेतन निजयन भोशे जान जात जो सांत तीजिगन नुर्विकार निर्दुन्द शदा शर्वो परिसोई तेही पद धर्शक दीव्यरहनित बोधक जोई अशे मोक्त शरूप जो स्रिगुर्वर के चरन चित सेश जुकावत दासे जनम मरन भय हरनहित बोलिये शद्य गुरो देव के जै प्रयागराशी पधारे परमसद्धे पुझपात स्रिशाहिब जी मन्चाशिन मुद्मंगलमे शंत समाज अनेक छेत्रों से पधारे हुए धर्म प्रेमे सजनों श्रद्धा मुरती मातां बैनों इस बशुंधरा में पढने वाले प्यारे प्यारे बच्चों आज हम शब सब्ताहिक ध्यान सिविर के अंतिम पुर्णा होती में आज हम शब अभी पुझ्य संतों के द्वारा साधूयों के द्वारा भक्तों के द्वारा अपना अपना अनभव ध्यान सिविर के शंदर्व में सभी लोगों ने बहुत शुंदर अपना अपना अनभव बताए अब मुझे भी शमय दिया है मैं अपना अनभव क्या बताऊं जैसे गूंगे गूड खा ले तो उसका मिठास क्या बताए उसी तरह है जो भी मैं बताऊंगा वो अधूरा होगा उसको खा करके ही आप हम सब अनभव कर शकते और साथ दिन तक ध्यान शहर में जो शजन या युवा समाई या बच्चियां या महिलाएं साधुएं उसका अनभव शोयमो करते किये हैं अब मैं अनभव का बताऊं यही बात कहां जैसे गूंगे गुड़ खा लें उसका अनभव क्या बताएगा फिर भी बतानत पड़ेगा क्योंकि इतने लंबे शमय से करते आए हैं उनिश व्यानबे से प्रियाग राज में सब्ताहिक ज्यान शमिर चलता आया है वहाँ भी मैं पूरक पूरा रहने का उशर मिला अब तक और यहाँ भी जब शे प्रारंभुआ है संस्था और इस ध्यान शमिर सब्ताहिक उसमें भी रहने का बड़ा मुझे शोभाग मिला है अब मैं कितना शैयत हूँ कितना मैं अपने बश में अपने आप में रहता हूँ ये तो हमारे साथी बराती बताएगे बिवार में मैं कितना मधूरता से बड़ताओ करता हूँ कितने मेरी वानी में विटास है उसका अनभव आप सब बताएगा ये ध्यान शुविर हमें केवल साथ दिन बैट करके मन का द्रस्टा बनना है कहोई प्रणा नहीं देते हमारा पूरा जीवन ध्यान में होना है तेश घंटा गुर्देव जी कहा करते थे एक घंटा ध्यान के लिए तेश घंटा हमें ब्यवस्थित जीवन जीना होगा एक घंटा ध्यान किया और तेश घंटा हमारा जीवन बेतिकरम है तो अच्छा ध्यान नहीं होगा हम लोग शाधक है संसमाज में है गर्शन समाज में अगर हम किशी बात को लेके उल्जन में हैं, लाग डाट में हैं, अगर हम एक घंटा ध्यान में हम बैठते हैं, तो वही आएगा ध्यान में, मैं निरर्थक उनको डाटा, निरर्थक मैं उनके साथ ऐसा बहार किया, ध्यान में वही आएगा, दिमाग में व जीवन जीना होगा रह गई बाद आप सब आए हैं आप जब यहां से जाएं तो घर वाले या पास वाले या साथी भराती उनको श्मय मनभव हो कि यह भाई यह हमारी माई हमारी बहन यह हमारे बेटा हमारा पिता हमारा नाना हमारा दादा ध्यान करके आए है और उनका बेवार इतना ऐसा मधूर होना है कि अपने आप उन लोग परखले अपने आप जान ले आप यहां से जाए घर में कोई काम भिगड़ गया अब आप उलज गये तो क्या कहेंगे बहु क्या कहेंगी, पत्नी क्या कहेंगी, बेटा क्या कहेंगी, क्या ध्यान सेविर में यही बात बताएंगे इसलिए मेरे निवेदन है कि आपका पूरा जीवन अम्रित में हो जाए साथ दिन तक जो बताएंगे, जीवन को तराशने के लिए बताएंगे और हमारे संचालक साव उनकी इतनी भावना रहती है तनलिंता कि उनका जीवन जितने लोग आए इतना बढ़िया हो जाए इतना बढ़िया हो जाए अब विशेश कर इनकी भावना है यूँआ पीड़ी क्योंकि हम लोग इसी पीड़ी से गुजरें मैं भी सत्रा साल की उमर में गुरुदेव जी की सरण माया हूँ उनिश्य बहत्तर से घर छोडा हूँ मुझे भी तरस आती है अगर ये यूँआ पीड़ी अगर शुधर जा तो भाविश का अच्छा निर्मान हो ये हमारे भाविश के धरवर है ये हमारे भाविश का आमानत है ये भाविश के हमारे असली दावलत थंपत्ति है इनी में राम कृष्ण पूद्ध महाबिर इनी बच्चों में शिपे हुए इधी में गांधी जवाहर पटेल तुल्शी कभीर नानक विवेकानन धयानंद इनी बच्चों में शिपे हुए है और इनी बालिकाओं में इ कितना वो समझ पाई हूं कितना उनका मन शांत रहे हूं वह उसका अनभव करेगी किए होंगी लेकिन मेरा निवेदन है कि इनी बच्चीों में रजिया बेगम चिपी हुए है विक्टोरिया चिपी हुए है इंद्रा गांधी चिपी हुए है परतिभा पातिल आओ आविश्कनता है कि इने बच्चों में बच्चियों में हमें अच्छी शीख अच्छी संस्कार देने की जरूरत है। इने बच्चियों नहीं बीतेगा और हम ध्यान में आएंगे ध्यान में बैठेगे एक गंटा अधे गंटा देश मिनट तो ध्यान नहीं लगेगा। गाड़ी के द्वारा बच्चा जाता है तो बुड़े माबाप घर के अभिवाग लोग गही कहतें। देखो वेटा ध्यान से गाड़ी चलाना। जातो रहे हूं ध्यान से पढ़ना। गलत बच्चों के शात्र शंग न करना। हमारा हर काम किस पर फोकस होता है। ध्यान पर ही होता है। लेकिन हमारी भावना क्या बन गई है। ये तो ध्यान, ये शमाद, ये चेंतन केवले सादु महात्मा के लिए रिजर्व है। ये तो सद्गुर्व लाशाहर और पारक्षद्धान में अदूति महापुरुशाजिनों ने आम जन्ता के लिए ध्यान सेविर को खोल दिया। शब कर सकते हैं सब के लिए ये अमानत दौलत है। बिना ध्यान के किसी को शांती मिलने वाली नहीं है। अंतर्यात्रा करने के लिए अंतर की ओर लोटने के लिए एक ही शादन है। वो है ध्यान है। बिवारिक जीवन भी हमारा ध्यान में होगा। और जब इसी ध्यान जो है हमारी अंतर्यात्रा भी ये ध्यान हमें खोलता है। आत्मा में विश्राम पाने के एक ही जगा है, वो है ध्यान शमादी, और ध्यान क्या है, शब तरब से लोट करके अपने आप में स्थित होना, ये तो बार बार हम सुनते रहें, ध्यानम निर्विश्यम मना, मन का निर्विशय हो जाना ही ध्यान है, मन में कुड़ाय कबार है, इकठे है, संसकारों का पुलिंदा है, संसकारों का अंबार है, इनी संसकारों को हमें देखना है, उसमें मलना नहीं है, ये ध्यान हमें बताता है, अंत में शारे विचार अपने आप समाप्त हो जाना, ये ध्यान है, अब अंत में आत्मा में हमारा बिश्राम मिलेगा और ये कब जब हम ध्यान में रहेंगे ध्यान में जाएंगे और आंत में आत्मा में ही बिश्राम मिलेगा और कहीं बिश्राम मिलने वाला नहीं है सदुरु कभी साहब ने इस अंदर्व में कहा कहा बिश्राम मिलेगा साहिब कहते हैं माझ मजरिया बशे शुजान है जन होई है शोथी रहा हूँ और निर्भाय भैता गुरु की नगरिया सुख सोवे दाश कभी रहा हूँ जीव को साधक को कहा विश्राम मिलेगा वे जन विश्राम कहा पाएगा ये हिर्दय मंदिर में माझ मजरिया में हिर्दय मंदिर में ही विश्राम मिलने वाला है सब तरब से लोट करके अपनी आत्मा में ही विश्राम मिलेगा और कहीं विश्राम मिलने वाला नहीं इसलिए साहब कहते हैं माझ मजरिया बशे सुजाने हिर्दय मंदिर में ही हिर्दे के मध में ही वह जन को साधक को बिश्राम मिलेगा और निर्भय भय ताँ गुरु की नगरिया सुक्सो दाश कबीरा निर्भय भय ताँ गुरु की नगरिया गुरु की नगरि में ही निर्भय सच्चा शुक मिलेगा यह गुरु की नगरि क्या है यह शत्संग गुरू की नगरी गुरू की नगरी आत्म में विश्राम लोटाना ही गुरू की नगरी है और कहीं विश्राम नहीं है उसका परम साधन है वो ध्यान है पुझ जवर साहिब जी विराजमान हो रहे है सभी लोग आगे बढ़ करके बैठेंगे सभी माता बहनों से भाईयों से सबसे नगरी बढ़ करके बैठें बोलिये शद्गरो देवा की जय साहे बंदगी यही पर अपनी वाणे को विराब देता हूं पुजिवर आप लोग आवाज न करें धीरे से आगे खसक करके बैठें इनको पहले बोलने भी फिर भजन कवादें आप लोग जय कारा कि घोश करें बोलिये सद्गुरु कवीर साहेबे की सद्गुरु रामसुरस साहेबे की सद्गुरु अभलास साहेबे की स्री संपाल साहेबे की पुजशन समाजे की भग समाजे की आप लोग साथ दिन तक यहाँ आ करके और ध्यान का लावर जित किये उसमें आप लोगों को कुछ अनभाव जरूर हुआ होगा अपना अमुल्य समय निकाल करके आप लोग यहाँ तक आए उसके लिए हम अभारी हैं साथ साथ जिन्हों ने अपने पुर्शार्थ के द्वारा धन अर्जित किया ध्यान अर्थियों की सेवा में लगाया उनको भी बहुत बहुत धन्यवाद है और धन्यवाद के पात्र वे हैं जो हमारे पुज गुरुजन हैं जिन्होंने हमें अपना मुल्य समय दे करके और यहाँ तक आए हम उनके भी अभारी रहेंगे और उनको हम धन्यवाद क्या देंगे वे तो हमारे कल्यान के मार को प्रजशित करने वाले हैं और अभी जो इस कारिक्रम में कुछ अनुदान दिये है और तो पहले सुना दिया गया था हमारे जो को सद्धक्ष बिरेन साहिब जी है वो आप लोगों समक्ष रखेंगे इद्धान सिवीर का जो सुरवाद भक्त प्रवर संकर गवटिया जी ने पुझ्यश्री अबलाज साहिब जी से कहा एक वर्स बिच्चुका था तो उन्होंने कहा कि गुर्देव जी आपकी क्रिपा प्रतिवर्स यहां होना चाहिए और इसी तरह से कारेक्रम होते रहना चाहिए तो उन्होंने ध्यान सिवीर के लिए दो एकड जमीन तली लगा अगर उनको यह करेंगे दो एकड जमीन उन्होंने ध्यान सिवीर के लिए कहा मेरा जीवन रहे या ना रहे और बराबर एक कार क्रम चलते रहना चाहिए तो उनका सुपुत्र लोग जमीन को अर्जित दिये यहां और बराबर शेवा में लग रहा है तो इस कार क्रम में आप लोग जो अनुदान दिये हैं उनका नाम हमारे संस्री विरेन साहिब जी लख रहे है हाँ जो अनुदान दिये हैं उनके बारे में अदरने संस्री विरेन साहिब जी आपको बता रहे है हाँ एक बाद में कहना भूल गया इस आश्राम को सेवा देने वाले हमारे पडोसी एक सामिन्स सरदार जी कुर्वक रहने वाले हैं चाये दो कुंटल हो चाये चार कुंटल के हो लकडिक काम हो ब्रावर सेवा देते हैं उनके प्रतिभी अभारी हैं और गनेश डेडर्स इस नया पार के रहने वाले हैं उनके भी सेवा बड़ावर यहां देते रहते हैं तो उनका नाम मैंने बताना भूल गया था बलो सद्गुरुदेव की जैए